आठ अगस्त है अगस्त करांती का जुगल आश्ट अगस्त को बजा था और महात्मा गांदी ने भारत छोड़ो इस मंत्र के साथ देश को आज़ादी के पूरे आंदोलन में एक बहुत बड़ी तिवरता के साथ आंदोलित किया था अर नव अगस्त को आज़ादी के दिवानों पर बहुत सारे जुल्म ढाय गए थे आज आठ अगस्त पचतर साल हो रहे हैं उन सभी आज़ादी के दिवानों को स्वारण करते हुए आज आठ अगस्त को टेक्स्ट टर्रिज्म से मुक्ति पुछ दिशा में एक एहम कदम हमारी संसत दोनों सदन के सभी सांसत मिलकर के एक बहुत बड़ा एहम कदम उठाने जा रहे हैं हमारे देश में टैसकों लेकर कैसी स्थिती रही है साइद कुछ लोगों को मालूम होगा टैक्स को लेकर के सुप्रिम कौर्ट में एक मसला आया था और विशह ये आया था कि नर्यल को फल माना जाए कि सबजी माना जाए नर्यल पर फल के आधार पर टैक्स हो कि सबजी के आधार पर टैक्स मुक्ति भिले मसला सुप्रिम कौर्ट तक चला था तो एक टैक्स की हमारी जो पूरे रही परंपरा रही है उसमें कैसी कैसे उतार चड़ावाएं हैं इसको समझने के लिए ये घटना अपने आप में परियादता है मैं समय एक सबकार से सभी राजनितिक दलों का सभी राजनितिक पार्टियों के द्वारा जो सरकारे चल रही है उन सब का धन्यवाद करने के लिए खड़ा कुआ हूँ एक ऐसा निर्ड़े हम कर रहे हैं जिसमे राजसभा लोकसभा 29 राज्य और जिनके कोईन कोई नुमायंत की जीत करके आए है ऐसे 90 राजनितिक दल उन सब ने एक व्यापक मन्थन करके विचार मन्थन करके आज हमें यहां पहुंचाया है और जिसको हम उस समय के बाद अंतिम निर्णे के लिए महर लगाएंगे और इसलिए यह बात सही है जन्म कोई दें लालन पालन कोई करें करश्ण को जन्म किसे ने दिया करश्ण को बड़ा किसे ने बनाया लेकिन यह भी सही है कि यह किसी दल का किसी सरकार का विजय नहीं है यह भारत की लोकतंत्र की उच्चे परंपराओं का विजय है यह सभी राजनितिक दलों का विजय है यह पहले की और वरतमान सभी सरकारों के योगदान से है और इसलिए कौन जीता कौन हरा इसके लिए मैं नहीं मानता हूं कोई विबात के आवशक्ता है और इसलिए एक मिनीट प्लीज बन मेनीट माध्या सद्यसे करना अगर सभा के सहमती हो तो इस बिल की समापती तक सभा की कारवाई बढ़ा दी जाए दन्यवाद दन्यवाद अत्रिक महुदा जी आपने मुझे बना मुझे लग रहा था ख़गे जी मेरे लिए समय रखेंगे की नहीं रखेंगे मैं आपको बहुत आभारी हो इस बधाई के लिए जी एस्टी का मतलब है ग्रेट स्टेप बाई इन इंडिया जी एस्टी का मतलब है ग्रेट स्टेप टावर्ज ट्रांस्फोर्मेशन जी एस्टी का मतलब है ग्रेट स्टेप टावर्ज ट्रांस्परंसी और इसलिए हम एक नई व्यवस्था से जूटा है एक भारत स्टेप भारत यह हम सबका सपना है और एक भारत जब हम रेलवे की तरब देखते हैं एक भारत के अनुभूती आती है जब हमारे डाक खाने देखते हैं एक भारत के अनुभूती आती है जब हमारे All India Civil Services को देखते हैं, एक भारत की हमें महेकाती है, हम IPC, CRPC की दर्ब नजर करते हैं, तो एक भारत की हमें पाइचान बलती है, जब आज हम भारत NET की बात करते हैं, Digital Area की बात करते हैं, सागर माला की बात करते हैं, यह सारे उपकरम एक भारत इस भाव को बल देते हैं, ताकत देते हैं, और उसी सिलसिले में, आज JST, वो एक नया मोती, इस माला में हम परो रहे हैं, जो एक भारत के भाव को ताकत देता है, यह सिरफ कर व्यवस्ता नहीं है, सब राज्यों और केंद्र मिलकर के, एक ऐसी व्यवस्ता विक्सित करें, जिसमें, छोटा सा छोटा राज्य हो, या बड़ा सा बड़ा राज्य हो, सबको यह व्यवस्ता अपनी लगे, यह एक भारत को ताकत देने वाली बात है, और उस अफ में, मैं इसका बड़ा महत्व समझता हूँ, कभी-कभी, GST को लेकर के, संसाई भी रहे, मैं जब मुख्य मंत्री था, मेरे मन में भी बहुत संसाई थे, करणों मुखर जी साब से मैंने कई बार उस पर विचारवी मज़्दी किया था, और आज GST को एक मुख्य मंत्री के नजर से देखने के कारण, परधान मंत्री बनने के बाद, उन मुद्धों को एड्रेस करना मेरे लिए सरल रहा, वो अनुभो मुझे काम आया, और उसके कारण, उस समय राज्यों की जिन बातों को हम एड्रेस नहीं कर पाते थे, कुछ बातें उजागर नहीं हो पा रही थी, कुछ बातें ओजल हो जाती थी, ये सारी बातें, इतने लंबे कार्ड के मन्थन के कारण, और उसमें सिरब मेराई योगदान है साल नहीं, सबका योगदान है, बहुते कम्यों को दूर करने में हम सफल हुए हैं, और ये सामोहिक मन्थन का नतीजा है, फिर भी ये सत्य हैं, कि हम परफेक्ट नी हो सकते हैं, कुछ कमी नहीं नहीं रह सकती हैं, आगे चल करके कोई कमी नहीं आएगी, ऐसा गुरूर कम से कम इनसान तो नहीं कर सकता है, और इसलिए इतने सारे ब्रेन, इन्होंने कसरत की हैं, कोशिश की हैं, अच्छा करने का प्रयास किया है, और उस प्रयास का परणाप भी मिलेगा, और आज देश अनुभव कर रहा है, कि एक मंच, एक मत, एक मार्ग, एक मंजीन, कि ये मंत्र आज GST के इस सारी प्रोसेस में हम सबने अनुभव किया है, और इसलिए ये बाद सही है, कि राजसभा में अंक गणीत में तो ये बिल संकट में आ सकता था, ये भी सही है, कि राज्जों को केंद्र के प्रती अविश्वास का माहोल था, अपने अपने अनुभवों के कारण था, और इसके सबसे बड़ी आवशक्ता थी, कि राज्जों के में और केंद्र के बीच एक विश्वास पैदा है, सबसे बड़ी आवशक्ता थी, कि ये बात बहुमत के आधार पर निर्णे नहों हो, हम कताई नहीं चाहते थे, और मैंने पहले भी इसी सदन में कहा है, कि लोक्तंत्र इसरब बहुमत के अंका का खेल नहीं हो सकता है, ये सहमती की आत्रा है, सहमती की आत्रा है, और सहमती की आत्रा से आगे बहुते हैं, और इसलिए हम लगाता विचार विमर्ष करते रहें आज हमारे मोयली साब को एक बात का बहुत बुरा लगा इस हाउस को जूनियर हाउस कहा जाता है जो लोग इस प्रकार के शब्द परोग करते हैं उन लोगों को आपका मैसेज जुरूर पहुंचेगा वो बढ़लेंगे कि नी बढ़लेंगे तो कहना कठीन है लेकिन पहुंचेगा लेकिन लेकिन जब मैंने विचार विमर्ष के मैंने दोनों को बराबरी का महत्व देते हुए GST को लेकर के विचार विमर्ष किया था और इसलिए हमारी ये कोशिश रही हैं सबके सुझाओं को स्विकार करने का प्रयास किया गया है हम जानते हैं कि एक अभूत पुर्व सहमती का माहूर पैदा हुआ है और इसमें से एक शक्ति पैदा होती है जो शक्ति राश के लिए एक बहुत बड़ी अमानत होती है हम सब अलग-अलग राजनीती विचारों से जुड़े हुई है राजनीती हम लोगों के जहन में है और हमारी बांतों में कहीं ने कहीं वो आजाना भी बहुत स्वाबावी है लेकिन इस पूरे जीस्ति की चर्चा में हमने देखा कि पवित्र स्थान हम में से किसी ने इसको राजनीती का मंच नहीं बनने दिया यह राष्ट्रिय मंच बना राष्ट्रिय हुटों को सर्वोपरी मांच यह भारत के लोक्तंत्र के उजवल पहलूँ में से एक है राजनीती से उपर राष्ट्रनीती होती है इस बात को हम सब ने मिल कर गए इसका मतलब यह नहीं कि जो प्रस्ताव हुआ है उसमें किसी की कोई शिकायत नहीं हो गए और जरूरी नहीं कि महीं शिकायत होगी यहां भी कुछ लोग बैटे होंगे जिनको लगता हूँ साब इसके बज़ाए ऐसा होता तो अच्छा होता फुल स्वाफ यहां के बज़ाए कौमा यहां होता तो अच्छा होता यह रहना ही रहना है यही तो लोगतनती की थाकत है लेकिन उसके बावजुद भी हम सब लोगों ने प्रयास किया है कि इसको हम आ भी प्रोसेस होती है और सरकारी अप्षरों का भी उन कागजों को करने वाद यह कि उनिफार्मिटी आए जाएगी इसमें एक टैक्स स्ट्रीम के अंदर उसकी प्रोसेसिंग के अंदर टैक्स के रिट के अनदर और इसका एक सीधा परणाम नहीं होने वाला एक मैसेज बहुत क्लियर जाने वाला है कि इसप्धिक की सबसे बड़ी एक विश्रता यह है कि इसे साफ मैसे जाने वाला है अल्टिमेटली कंजुमर ही जे किंग और एक कानून एक व्यवस्ता कंजुमर को किंग बनाएं यह मैं समता हूं अपने आप में एक बहुत बड़ा योगदान कि आज इस जीएस्टी के बाद मेरा अंदाज है एक साथ से लेकर के ग्यारा तक अलग अलग जो कर्प व्यवस्ता हैं जिससे छोटों मोटे सब उद्द्यभी को व्यवापारी को जूड़ना पड़ता है इसके कारण साथ से लेकर के 11, 12, 13 तक ऐसी सारी करप रथाएं इसके काम समार्थ तो हो जाएगी एक सरली करणा आए जाएगा और इससे छोटे उद्दिमियों को भी लाब होगा और कंजुमर को सबसे ज़्यादा लाब होने वाला है GST जो छोटे उत्पादक है उनको सुरक्षा की गारंटी देता है और हमारे देश की एकोनोमी को ड्राइव करने में यह जो छोटे छोटे उद्द्यमकार है वो एक बहुत बड़ी ताकत है हम उनको जितना सुरक्षित करेंगे उतना मैं समझता हूँ कि इसके करन बहुत लाप होने वाला है हम जानते हैं अर्थ व्यवस्ता का आगे भनाने के जो भिन्न भिन्न पहलू होंगे मेरी समझ में एक छोटा सा मत है कि अर्थ व्यवस्ता को सुचारू रमसक चलाने के लिए अर्थ व्यवस्ता को तेजगती से चलाने के लिए पांच बातों की और हम अगर धान केंदित करते हैं मैं मशीन मट्रियल मनी एंड मिनीट समय इनका इनका अप्टीमम यूटिलाजेशन अगर ये करने में हमारी व्यवस्ताएं आगे बढ़ती हैं तो एकोनौमी को बढ़ने के लिए और कोई नए आउसर तलासने नहीं पड़ते हैं आज हम देखते हैं कि हमारी चुंगी प्रथा के कारण चाहिए ऑक्ट्रों का स्थान हो चाहिए स्टेट के बीच में दो स्टेट जहां बॉर्डर पुरियोती वहां चुंगी नाका हो हम मीनों तक कतार देखते हैं हमारे वेहिकल्स की मशीन वे नुमान है कि हमारे देश में यह जो चलते भीरते साधन है वे अपनी टेपेसिटी का सिर्फ 40 परसंट ही उट्यूलाइज करते हैं 60 परसंट इसको कहीं कहीं रुकना पड़ता है अभी अभी आर्थिक दुर्ष्टी से रिचर्च करने वाली एक इंडिपेंडनेंट एजनसी ने अपना सर्वे बताया है कि इन कारोनों से भारत में एक लाख चालीस हजार करोर डुपियों का वेस्टेज होता है रूके रहने के उसमें सारव का सारा भूमिका चुंगी की नहीं है लेकिन बहुत बड़ा मात्रा में चुंगी भी है जी एस्टी के कारण यह सारे हर्डल और प्रकार के होंगे वो तो समय रहते निकलेंगे लेकिन उसके कारण environment को फायदा होगा जो गाड़िया खड़ी रहती है petrol जलता रहता है diesel जलता रहता है हमारी बहुत सामान एक जगा से दूसरी जगा पर पहुंचने में जो देर होती है इन सारी चीजों में एक बहुत बड़ी सुविधा पैदा होने वाली है और उसके कारण एक सरली करना आने वाला है और जिसके कारण हमारे देश को हम जो विदेशों से इतना बड़ा petroleum लाते हैं उस पर भी हमें कमी आएगी और एक प्रकार से हमारे यहां सब प्रकार की शक्ति रखने वाले राज्य नहीं है हर राज्य एक दूसरे के साथ interdependent है किसी को एक चीज किसी से लेनी पड़ती है एक चीज किसी दूसरे राज्य को देनी होती है तब क्या करें कि उनका कारोबार चलता है और उसमें आज की वबस्ताएं बड़े हरडल पैदा करती है इस एक वबस्ता के कारण उसमें जो कठिनाईयां है उस कठिनाईयों को दूर करने में सुविदा होगी ऐसे राज्यों की इंकम बढ़ेगी आज जो राज्य हमारे देश में पिछड़े हुई राज्य माने जाते हैं इस वबस्ता के कारण उनकी आए बढ़ना एक गारंटी है इसको और उसके कारण इन राज्यों को शिक्षा में अगर धन लगाना है हेल्स सेक्टर में धन लगाना है इंफास सेक्टर में धन लगाना है तो उनके लिए ये इस विवस्ता के कारण जो आए बढ़ने वाली है उस आए से बहुत बड़ा लाब ऐसे राज्यों को होने वाला है और ये बात निश्चित हैं कि भारत के विकास के लिए पस्चिम में जिस प्रकार से विकास हम देख रहे हैं सबसे पहली आवसकता है हिंदुस्तान के पूर्वी हिस्सा उसको उसकी बराबरी तुरंत लाना चाहिए वरना ये असंतुली तिविकास देश को तेज गती से नई उचायों पर पहुंचाने में रुकावट पैदा कर सकता है जी एस्टी के कारण ऐसे राज्यों को एक नया आउसर मिला है और मैं आज ऐसे राज्यों से अनुरोद करूँगा कि जी एस्टी लागू होने के बाद वें मक्सिमम फाइदा इसका उठाएं जो दन उनके पांस आए उस दन को राज्य की मुल्खुच चीजों पर अगर बल देंगे देखते ही देखते देश जिन सपनों को देख रहा है उन सपनों को हम पूरा कर पाएंगे है जी एस्टी के कारण ये बात सही है मैनिफ्रेक्टिक्टरियंक स्टेटके सामने कुछ तकलिव एंख है कंजूमर श्रेटको जदा फायदा होने वाला है लेकिन भारत सरकार निस जी एस्टी के माधंसे उनको compensate करने के लिए GST में उसका प्रावधान किया गया है और इसका फाइदा जिन राज्यों को ये तकलीफ होने वाली है उसका भी समाधान इसमें होने वाला है आम तोर पर दो भाईयों के बीच भी अगर जगड़ा हो जाता है सगे भाई के बीच में तो या तो संपति के कारण हो सकता है राज्यों के बीच का तनाव भी ज़्यादातर या तो प्राकृतिक संसाधनों को ले करके रहता है या तो संपति को ले करके रहता है इतना टैक्स है हमें क्या देतो है यह मिलना चाहिए वह मिलना चाहिए रहता है इस व्यवस्ता के काराण एक ट्रांसफरंसी आएगी केंद्र और राज्य से कितना धन एकत्र हो रहा है किस खजाने में कितना जमा हो रहा है ये राज्य को भी पता भी होगा केंद्र को भी पता होगा और लिखित दियमों के आधार पर उसका बट्वारा भी होगा और उसके काराण फैडरल स्ट्रक्चर में सबसे बड़ी आवशक्ता होती है विस्वास यह विस्वास पैदा करने के लिए एक बहुत बड़े कैटलिक एजन्ट के रूप में यह नई व्यवस्ता काम आने वाली है जो भारत के फैडरल स्ट्रक्चर को मजबूत करने वाली है और यह जो भी टैस्ट कलेक्शन होगा वो दोनों की जानकारी में होगा जिसके मातों को बारी किसे देखा होता है शाज जिस समय बना होगा उस समय साथ देखने का उसर नहीं मिला हो लेकिन कभी बताऊंगा यह जिसमें गरीबों के लिए उपयोगी जितनी चीजे हैं वो सभी टैस्ट के दाइरे से बाहर है सभी टैस्ट के दाइरे से बाहर है कंजूमर इंफलेशन निर्धारित करने के आइटेम में लगवग 55 प्रतीशत फूड और जरूरी दवाएं यह जिएस्ट के बाहर है और इसलिए बोलने के लिए तो कुछ चीज़ अच्छी रहती है और वी आपको भी तो कुछ मिडिया में कल जगा मिलनी चाहिए मेरी शुक्तामनाएं हैं लेकिन सच्चा ही कुछ और है इस व्यवस्था के कारण कभी कभार कुछ चीज़े कैसे फाइदा करती है हम लोगों को मालू है कि हमारे देश में रेवन्यू और फिस्कल डेफिसिट यह हमेशा एक रहता था पिर करज करो पिर राज्य करज में डूब जाए यह चलता रहता था और सभी ने मिलकर के एक एफार बीम कानून की और गए फाइनांसल डिसिप्रिन के लिए राज्यों ने भी उस बात को स्विकार किया केंदरे ने भी दबाव पैदा किया और एक प्रकार चे भारत में एफार बीम कानून के कारण revenue and deficit दोनों के बीच में तालमेल का एक संतुलित प्रयास हुआ है और उसके कारण राज्यों की economy में उसकी economical health में एक तंदुरस बडलाव आया है सकारात्मक बडलाव आया है इस सरकार ने कानूनन एक महत पूर्पूर फैसला लिया है और कानूनन मैं कह रहा हूं उसका बड़ा महत पूर और कानूनन फैसला यह दिया है हमारे देश में एक बड़ी चर्चा चल रही है रिज़र बैंक का सोच एक होती है सरकार की सोच दूसरी होती है और हमेशा ग्रोफ और इंफ्लेशन ग्रोफ और इंफ्लेशन की बाते एक दुसरे के साथ जोड़ करके देखी जाती है और हमेशा होता है कि बहुत इंफ्लेशन है इसलिए ब्यादधर का यह स्तिति रहेगा ब्यादधर के स्तिति यह रहेगी तो इंवेश्मेंट नहीं आएगा तो ग्रोफ यह सारी विबात हम सुनते आये हैं पहली बारी सरकार ने कानूनन रिजर्व बैंक के साथ कहा है कि अब इन्फलेशन चार प्रतीशत स्थीर करना चाहिए तू परसंट प्लस माइनस कानूनन कहा है और ये 2021 तक ये रहेगा और इसके कारण अब सब जितनी भी फाइनस से जुड़ी भी इन्स्टिट्यूशन है उनका इन्फलेशन के समझ में एक जिम्मेवारी बनने वाली है पहली बार एक कानूनन किया गया है और उसका लाग मैं समझता हूँ कि आने वाले दिनों में हमारी टेक्स कलेक्शन कलेक्शन सिस्टेम को हमारा जो मनी बल्क है उस बल्क का डेवलप्मेंट के लिए उप्योग करने की दिशा में और अधिक जिम्मेवारी बढ़े गयों कि माहोल बदलेगा ऐसा मेरा पुरा विस्वास है यह बात सही है देश आजाद हुआ आज तक गरीवी से हम लड़ रहे हैं और जब कोई कहता है कि 65% लोग गरीवी के नीचे हैं यह विरासत हमें मिली है मैं मालूम है लेकिन कुछ अच्छा मिलता है तो कुछ कम अच्छा मिलता है तो उनों स्विकार करना पड़ता है अब हमारे भागे में देश की गरीवी हमारे नसीब में आई है लेकिन गरीवी के खिलाब लड़ने की इच्छा हम सब की है और यहां बैटे हुई इस पार हो उस पार हो सब की है तरीके अलग-अलग हो सकते हैं हमारी कोशिश है एकनुमिकली एमपाउ़्मेंट अप्पूवर एजुकेशनली एमपाउ़्मेंट अप्पूवर यह दो ऐसी चीजें हैं जिसके माद्यम से हम एक ऐसी गरीबों की फोच तयार कर सकते हैं जो स्वयम गरीबी को समाप्त करके विज़ई होने के लिए सर उखड़ा करके निकल सकती है और इसलिए GST इस माहोल को तयार करने में एक बहुत बड़ा प्लेटफरम बन सकती है और जिसके लिए गरीबी के खिलाब लड़ने के लिए भी यह हमें काम आ सकता है हम जानते हैं छोटे उद्यमकार बैंकों में लोन ले जाते हैं को कितनी दिक्कत होती है हम कोशिश कर रहे हैं यह पुरानी आदते बदलावा आए इसके लिए लेकिन आप इतने सालों की आदते कैसे बदलेगी महनत तो कर रहे हैं लेकिन यह सचाई है कि काफी बुरी आदते पड़ी हुई है छोटे उद्यमकारों को बैंक में अगर लोन लेंगे तो पचासों कागज मांगेगे हर कागज को क्वेस्टिन करेंगे क्वेस्टिन करके रीजेक्ट करेंगे और उनकी पसंद्गी के लोगों को वो पैसे देजिए करने की कोई ताकत नहीं होगी कि इसको लोन देना के नहीं देना गरीब से गरीब व्यक्ति को भी यह ऐसा सबूत सामान्य मानवी के हाथ में आने वाला है जिस सबूत के माध्यम से वो सामान्य कारोबार करने वाला व्यक्ति भी दूद बेचने वाला हो, चाय बेचने वाला हो, नाई हो, अख़बार बेचने वाला हो, छोटा व्यक्ति भी, वो अपनी चीजों को ले करके इस काम को कर सकता है, और इसलिए GST का सबसे बड़ी ताकत है टेक्नलोजी की, और उसके कारण रियल टाइम डाटा अवेलेबल होगा, और जब रियल टाइम डाटा अवेलेबल होता है, तो व्यक्तियों को अपनी ताकत, अपनी च्छमता, उसको सबूत के रुप में पेश करने में, कभी कोई दिकत नहीं आती है, और उसके कारण, उसको इसका लाब मिल सकता है, इसके कारण सहज रूप से जब दन की उपलब्दी होती है, तो एक प्रतीस परधा भी आती है, मैनिफेक्चरिंग की प्रतीस परधा की संभावना बढ़ती है, और जब मैनुफेक्टरिंग की प्रतिश्प्रधा बढ़ती है तब अर्थ रचना को ग्यती मिलती हैं नए लोगों के लिए रोजगार उपन होते हैं और इस व्यवस्ता के कारण मनिल फ्लो बढ़ने के कारण रोजगार की संभावनाएं भी बढ़ने के लिए इस व्यवस्ता के तहट पूरा अवसर मिलने वाला है हमारे देश में निवेश बढ़ाने की दृष्टी से tax to GSDP ratio यह हमेशा एक question mark के साथ चलता रहा है इस नई व्यवस्ता के कारण यह सवालिया निसान हमेशा हमेशा के लिए मिठ जाएगा और इसके कारण राज्य भी अपने निर्णे करके विकास के इंफास सेक्टर के सोशल सेक्टर की बदद करने के सारी बातों को तेज गती से आगे बढ़ा सकते हैं और मैं समझता हूं कि इसको बढ़ा पाएंगे कभी कभार हम लोग ब्रस्टाचार के खिलाब बहुत कुछ कहते हैं लेकिन ब्रस्टाचार को खतम करने के लिए व्यवस्ताओं को भी उतना ही मजबुद बनाना पड़ता है व्यक्ति अच्छा ही करेगा इस विश्वास के साथ इतनी बड़ी बाते चल नहीं सकती अगर व्यवस्ताओं ठीक होगी तो गलत इंसान को भी व्यवस्तित रहने के लिए मजबूर होना पता है इस जीएश्टी के कारण जो टैक्स ठोरी करने की जो बाते होती है हम जानते हैं हमारी हां कच्चावील और पक्कावील यह शब्द ट्रेडर्स में बड़ा पॉपिलर है कच्चावील और पक्कावील मैं कपसे इंतजार कर रहा था कि आप खड़े क्यों ने हूंगे कुक्चार ट्रेड खानिक अ मिन दूस है कमैं कर दो के लिए रूटी कि यह गॉई किन है गाराण कि यापारी स्वायम प्रेरित होगा यह इसलिए जैसे अगर मानू हमारा हेल्थ इंशौरंस है अगर हेल्थिंशौरनस है उसक्थ हम है हमारे मेडीकल सारे बिल, बड़ाबर समालते रखते हैं कि इजर उदर नहीं जाए क्यों क्योंकि हमें मालूम है कि वह सारा रहेगा तब जाकर करका पाऊंगा तब जाकर पैसे मिलेंगे जी एस्टी में वह व्यवस्ता है कि जो भी व्यक्ति है वो अपने बिल प्रस्तित करेगा उसके भहित की जितनी चीज़े उसके इसका रिक्षण बिल जाएगा और इसलिए यह पुरानी जो है कच्छे पक्के की दुनिया एक प्रकार से काले धन को भी वह मोबिलाइज करती ह है इस पर एक पूरी तरह रोख लगा देगी पूरी तरह बंद हो जाएगा यह एक प्रकार से रस्टाचार को काले धन जोनों को समाप्ता करदे में यह ववस्ता काम आने वाली है और उसकी दिशा में हम लोग प्रयास कर रहे हैं और मैं समझता हूं कि इसको लाब मिलेगा हम जानते हैं कि हमारे देश में टैक्स कलेक्शन के पीछे बहुत बड़ी फोद लगी रहती है उपर से नीचे तार और कलेक्शन का कॉस्ट भी बड़ता जा रहा है इस विवस्ता के कारण सभी ऑनलाइन होने के कारण टेकनोलोजी आधारित होने के कारण हमें कॉस्ट आप कलेक्शन में बहुत कभी आएगी जो पैसे देश के गरीब व्यक्ति के विकास के भलाई के लिए काम आएंगे हैं उसी प्रकार से जहां पर भी सरकारी व्यवस्ताओं को इंटर्फियरंस का आउसर मिलता है तो कहीं में कहीं से करप्शन की बू आना शुरू हो जाती है यह एक ऐसी व्यवस्ता विक्सिद हो रही है जिस व्यवस्ता के कारण करप्शन इस पूरी कलेक्शन की प्रक्रिया में जीरों की तरफ जाएगा और उसके कारण भी भेश को बस्चाचार मुक्त बनाने की दिशा में हमें अवसर मिले जाओं यहां डाटा इंटिगेशन होने वाला है याने कच्चे माल से लेकरके अंतिन प्रोडेक्त तक हर जगा पर वो कहीं में कहीं ऑनलाइन रजिस्टर होते जाने वाला है और इसलिए नेचरल कोस में क्रॉस चेकिंग की व्यवस्ता है और क्रोस चेकिं़ की ववस्ता होनेके कारण कहीं पर भी कोई चोड़ी तुरंज पकड़ी जाती है और उसके खारण एक प्रकार की सीमलेस ववस्ता इस सीमलेस ववस्ता हमें लाब करेगी यह एक ऐसी ववस्ता विक्षित हो रही है जिसमें टैक्स पेयर और टैक्स कलेक्टर इनके बीच का वुमन इंटरफेस करीब करीब जीरो हो जाएगा और उसके कारण इतना दोगे तो तुबारा काम पूरा हो जाएगा इतना करोगे तो पूरा हो जाएगा वो आएगा तो कीग होगा यह सारी चीजों से भारत का सामान्य मानवी मुक्त हो जाएगा और उसकी दिशा में मैं सब एक प्रकार से टैक्सपेयर का व्यवस्था ही ऐसी बेन रही है कि जिसमें उसको इमानदारी से मुनाफ़ा होता है जितना वो देगा उसको पता चलेगा मुझे इतना मिलने वाला है और उसके कारान इस चीजों को हम काले धन को रोक में में भी सफल होंगे राज्य और केंद्र के टेस्ट के आंकड़े एक ही जगा पर उपलद्द हों और रजिस्ट्रेशन हो रीटर्ण हो टेस्ट प्रेम्पेंट के डिजिटल व्यवस्ता हो यह समरी चीजें ऑनलाइन होने के कारण ट्रांसफरंसी के लिए एक बहुत बड़ा प्लेट्फॉर्म हम इसमें पास सकते हैं और पाएंगे आगे के द्रिश्टी से अरूर जी हमारे सामने रखेंगे हमारे लिए आज के यहां मद्दान करके इस पवित्र कारे को पूरा करेंगे लेकिन सोला से अधिक राज जितना जल्दी इसको पारिद करें यह आवश्चक होगा उसके बाद भी कई सेम्विधानिक विवस्ता हैं हमको पूरी करनी होगी और भी कई कानून सेंट्रल जी-एस्टी हैं इंटिग्रेटेड जी-एस्टी हैं स्टेट जी-एस्टी हैं इस सारे हम में कानून पारिज करने होंगे लेकिन इन सारी प्रक्रियाओं के लिए आज एक दर्वाजा खुल रहा है और हम एक सुप शरुआत के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं और उसका पनराम मैं समझता हूं कि आने वाले दिनों में हमें मिलने वाला है यह भी सही है कि हम लोगों को हुए कि नया भी से होता है तो लोगों की सिख्षा भी जरूरिक होती है आई-टी प्रिपरिवेंद्यंज की जड़ुकरases है लीए प्रिपरेंदेस की आवशक्ता है है टाइक्स और०्टरिटी आफिशल । के प्रिपरिदिश्घ्टराइस की अवर्शक्ता है माहिर देश माने जाते हैं लोगतंत्र की दुरस्टी से दुनिया को उपदेश देने का जो सामर्थ रखते हैं ऐसे देशों में भी फाइनांस बिल जैसी महत्वपुन बाते भी कभी कभी करा पाना बड़ा मुश्किन जाता है यह हिंदुस्तान है यह भारत के लोकतंत्र है यह भारत के राजनीतिक दलों की मैचुरिटी है यह भारत के राजनीतिक नेताओं का दुरद्रश्टी है कि आज हम वैचारीक दिरोधों और राजनितिक पाश्व भूमी अलग होने के बाउजित भी इस महान कायरे को एक स्वर से कर रहे हैं साथ मिल करके कर रहे हैं यह अपने आप पे यह अपने आप पे भारत के लोग कंचर की बहुत बड़ी ताका है एक परसेप्शन जो भी बहार बनता हो लेकिन आज मैं इस सदन के सामने बड़े गर्व के साथ और नमरता के साथ और सभी राजनितिक दलों का सम्मान करते हुए गवरव करते हुए इस सदन में जहां भी बैटे होंगे यहां बैटे हो सामने बैटे हो नूट्रल बैटे हो लेकिन हम इस बात के लिए घर्व कर सकते हैं कि इस सरकार को करीब सो सब्ता से ज़्यादा समय हुआ है लेकिन इन 117 से ज़्यादा समय में इसी सदन ने 100 से ज़्यादा कानून पारित किये सेंच्यूरी पार कर दी है यही तो इस सदन की ताकत है और यही देश के लोगों में एक नाय अविश्वात जगाती है और इस काम के लिए सबकी सकारत मख्भूमी का रही है सब अभी नंदन के जिकारी है और मैंने जब All Party Meeting हुई थी तब भी कहा था कि इसका यस सब को जाता है सबी सदस्य को जाता है सबी राज़ीतिक गलों को जाता है लगातार जिन जिन लोगों ने प्रयास किया है उन सब को जाता है और मुझे मेरे अपने विचार रखने के लिए अवसर मेरा मैं देक्स महोदाय जी सदन का रुदे से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं और हम सब मिल करके इस कदम के और आगे बढ़े यही शुक्ताम नाई देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद